अगला क्वेश्चन है ए दिया हुआ है अपने को ए पावर फोर और फिर ए वन वन के बारे में बात कर रहा है, ठीक है ना? तो यहाँ पे अपने को क्या करना है? यहाँ पे अपने को ए पावर फोर तो पहले निकालना है तो ए स्क्वायर कैसे आएगा? एक्स वन वन ज़ीरो पहले एक्स स्क्वायर निकालो ए स्क्वायर निकालो तो एक्स वन वन ज़ीरो इसकी वैल्यू क्या आने वाली है? इसकी वैल्यू आने वाली है एक्स स्क्वायर प्लस वन इधर आ जाएगा एक्स इधर आ जाएगा एक्स और ये हो जाएगा वन ज़ीरो सॉरी सेकेंड और सेकेंड तो वन प्लस ज़ीरो वन आ गया। ठीक है? अब देखो ए पावर फोर निकालना है। ए पावर फोर का मतलब इसका स्क्वायर करना है तो x square plus one x x one x square plus one x x one ठीक है? तो बता दो भैया, ये क्या हो जाएगा? एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर ठीक है ना? फिर क्या आएगा? X into x square plus one plus x फिर आ जाएगा x into x square plus one x into x square plus one और प्लस एक्स और फाइनली क्या आएगा? एक्स स्क्वायर प्लस वन ठीक है ना? अब इन्होंने बोला हुआ है, इन्होंने बोला हुआ है a one one is equal to one zero nine तो फ़र्स्ट इसकी वैल्यू वन ज़ीरो नाइन दी हुई है मतलब एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square plus x square equal to one zero nine. वैसे एक्स स्क्वायर को टी मान के क्वाड्रेटिक बना के भी इसको सॉल्व कर सकते हैं, बट अगर यहाँ पे थोड़ा सा सोचे अपन तो दो नंबर्स के स्क्वायर का सम दिया हुआ है, इसको हंड्रेड सोचो, इसको नाइन सोचो तो ये क्या आ गया, यहाँ से सीधा सीधा दिख रहा है कि एक्स की वैल्यू थ्री होनी चाहिए। तो एक्स की वैल्यू थ्री रख दोगे, अब फाइनल वैल्यू किसकी बतानी है अपने को, ए टू टू की। ए टू टू की वैल्यू मतलब x square plus one, x की जगह थ्री रखोगे तो nine plus, sorry x square को नाइन लेते हैं, ज़्यादा सही रहेगा, तो नाइन प्लस वन क्या आ जाएगा, टेन आ जाएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है।